नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India. आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे UttarPradesh की खबरों की। श्री कृष्ण की क्रीड़ा स्थली मथुरा वृंदावन में आज गंगा दशहरा के मौके पर यमुना में स्नान के लिए जन सैलाब उमड़ पड़ा। यहाँ यमुना में डुबकी लगाकर स्नान किया गया और स्नान पुण्य कर लाभ कमाया गया। आज के दिन के स्नान करने का विशेष महत्व है। जो भी गंगा दशहरा के दिन यमुना में स्नान करता है उसे सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है। श्रावस्ती में राप्ती नदी का जलस्तर घटने के बाद तेजी से कटान शुरू हो गया है। भिनगा तहसील क्षेत्र में सैकड़ों बीघा कृषि भूमि नदी में समा गई है। बसंतापुर, श्रीनगरा, दत्तनगर, अमवा गांव में कटान कर रही राप्ती कटान से बचाव के लिए प्रशासनिक इंतजाम नजर नहीं आ रहे हैं। माधवपुरवा पुल के निकट ठोकरों को काटती हुई नदी लगातार नजर आ रही है। पुल और सड़क पर खतरा लगातार मंडराया हुआ है। बाढ़ से मार्गों के क्षतिग्रस्त होने से जमुना क्षेत्र के कई गांवों का संपर्क कट गया है। भिनगा जमुना और भिनगा लक्ष्मणपुर मार्ग कई जगह पर क्षतिग्रस्त हो गया है। मौसम विभाग ने आगामी 22 जून तक बारिश का अलर्ट जारी किया है। कानपुर देहात में पुलिस अधीक्षक केशव कुमार चौधरी ने जिला में कानून व्यवस्था दुरुस्त रखने के लिए कई स्थानों के थाना प्रभारियों को इधर से उधर किया गया है और कुछ को नई तैनाती दी गई है और फेरबदल किया गया। आलोक कुमार सिंह डेरापुर, प्रमोद शुक्ला रसूलाबाद, धर्मेंद्र मलिक रूरा थाना अध्यक्ष बनाए गए हैं। हरदोई में घौली थाना क्षेत्र के अंतर्गत बघौली प्रतापनगर मार्ग पर डबल नहर पुल पर डोहली गांव के समीप मार्ग दुर्घटना में घायल पड़े अचेत युवक की बघौली थाना अध्यक्ष ने हृदय पंप कर जान बचाई है, जिसके बाद एम्बुलेंस के द्वारा जिला अस्पताल में इलाज के लिए व्यक्ति को भेजा गया। हरदोई के कोतवाली शहर इलाके में अज्ञात चोरों ने एक अधिवक्ता के घर में चोरी की घटना को अंजाम दिया। वहीं अधिवक्ता के घर के सामने रहने वाले एक युवक के घर में खड़े ट्रैक्टर से बैटरी चोरी कर फरार हो गए चोर और पूरे मामले की सूचना पर पुलिस पहुंची है, जांच पड़ताल की जा रही है। श्रावस्ती के थाना क्षेत्र के सिरसिया के अंतर्गत डगमरा आश्रम के पास बस के कंडक्टर की करंट लगने से जान चली गई, जिस पर सूचना मिलने पर सिरसा पुलिस पहुंचकर मामले की जांच पड़ताल में जुटी हुई है। मिली जानकारी के अनुसार मृतक व्यक्ति का नाम पुतुलाल उर्फ नाम निवास बताया जा रहा है। ये पूरा मामला गोदाना थाना गौराहा चौराहा जनपद बलरामपुर का है। मथुरा में थाना हाईवे क्षेत्र के अंतर्गत अजयनगर स्थित मयंक गैस सर्विस के पीछे कमेटी के पैसों में गारंटी को लेकर दो पक्षों में कहासुनी हो गई। इस कहासुनी में गुस्साए दबंगों ने गरीब परिवार से न केवल मारपीट की बल्कि रविवार की सुबह यानी कि आज सुबह पंचायत में भी लाठी डंडों से मारपिटाई की गई। बताया जा रहा है कि इस मारपीट में गर्भवती महिला को गंभीर चोटें आई हैं, जिसे गंभीर हालत में इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। इस पूरे घटनाक्रम के अनुसार धर्मेंद्र ने आवश्यकता पड़ने पर अपनी कमेटी उठाई थी, जिसको लेकर बवाल हो गया था। फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुटी है।
पीलीभीत जनपद में शारदा नदी की बाढ़ ने क्षेत्र में तबाही मचा दी है। लगातार हो रही बरसात, उत्तराखंड के बनबसा बैराज से छोड़ा गया पानी चार लाख क्यूसेक बताया जा रहा है, जिसकी वजह से कई इलाकों में बाढ़ के हालात बनते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि शारदा नदी के आसपास के गांवों में पानी की बाढ़ आने से ग्रामीणों की मुश्किलें और ज्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। शारदा नदी के पानी की बाढ़ ने पिछले साल राहुल नगर कॉलोनी को वीरान कर दिया था और इस बार भी शारदा नदी की बाढ़ ने अपना रुद्र रौब दिखाना शुरू कर दिया है। सुल्तानपुर में आज सुबह ट्रक के नीचे बाइक आ जाने से दो युवकों की दर्दनाक मौत हो गई। ट्रक और बाइक की भिड़ंत के बाद दोनों युवकों की मौत की सूचना मिलते ही आनन फानन में पुलिस मौके पर पहुँची है। शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। ट्रक को हिरासत में लिया गया है। बरेली में बढ़ती महँगाई से जहाँ आम जनता परेशान है, वहीं इस कोरोना काल में पेट्रोल और डीजल के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं और लोगों की कमर तोड़ रहे हैं। बढ़ते पेट्रोल के दामों का जायजा लेने के लिए News World India की टीम बरेली के पेट्रोल पंप पर पहुँची है, जहाँ पर लोगों से बातचीत भी की गई। लोगों का साफ तौर पर कहना है कि एक तरफ कोरोना की वजह से लॉकडाउन में कारोबार पूरी तरह से चौपट हो गया है, इस समय में दो वक्त की रोटी खाना भी चुनौती साबित हो रहा है। वहीं दूसरी ओर महंगाई लगातार बढ़ रही है। पेट्रोल के दाम, गैस सिलेंडर के दाम बढ़ने की वजह से आम जनता को काफी ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। UttarPradesh की खबरों में आज इतना ही। कल फिर लौटेंगे UttarPradesh की तमाम बड़ी खबरों के साथ। नमस्कार।